आज का टॉपिक एलोवेरा के बारे में हैं इसे घरतकमारी भी कहा जाता है एलोवेरा इंटरनल और एक्स्टरनल बोडी के लिए बहुत ही बहतरीन और उप्योगी है इसमें फाइवर, विटामीन A, विटामीन B, विटामीन C, फॉलिक एसिट, कॉपर, आईरन, मेंगनेशियम, भरपूर मातरा में होता है इस वीडियो में आप जानेंगे की एलोवेरा कितना फायदमन है और इसे यूज करने का सही तरीका क्या है तो चलिए सुरू करते हैं एलोवेरा जूस का इस्तेमाल करने से डाइजेस्टिव प्रॉब्लम, पाइल्स, एसिडिटी और कई बीमारियों से छुटकारा पाया जा सकते हैं तो उसमें पानी एड ना करें क्योंकि इसे फॉलिक एसिड और फाइबर भरपूर मातरा में होता है तो अगर आप इसमें पानी एड करेंगे तो आपको उतना फायदा नहीं मिलेगा जितना वाके में मिलना चाहिए आप इसे बिना पानी एड करें ही लें या आपके लिए ज़्यादा लाग करी होगा एलोविरा जूस को आप 15-20 ml रोजाना ले सकते हैं अब बात करते हैं PCOD या PCOS की एलोविरा जूस PCOD की समश्या को दूर करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है इसके लिए 60 ml एलोविरा जूस बिना फानी के रोजाना सुबर खाली पेट लें और ध्यान रखें कि इसे पीने के बाद 45 मिनट तक आपको कुछ नहीं खाना है तब ये एलोविरा जूस आपके लिए फायदेवन रहेगा और इस समस्या से दूर रहने के लिए साथ में प्राणायाम भी जरूर करें एलोविरा जूस गूटनों के दर्द, कटिया और जोडों के दर्दे के लिए रामबाड का काम करता है यदि पैरों में किसी भी परकार का दर्द है तो तीन चमच एलोविरा जूस लें और उसमें एक स्कार्स है और अगर आपके फेस में पिंपल्स, एट्ने और स्कार्स है तो आप एलोविरा की फ्रेस लिव लें और सुबह उटके एलोविरा जेल को अपने पूरे फेस में अच्छे से लगा लें और 15 मिनट के बाद अपने चैयरे को धूर लें आपको पिंपल्स और उनके दावों से चुटकारा तो मिल जाएगा साथ में आपकी इस्कीन भी काफी गलो करेगी एलोविरा का इस्तेमाल आप कंडिशनल की तरह भी कर सकते हैं एलोविरा का जेल आपके बालो को गिरने से तो बचाता ही है और बालो की चमक को भी बढ़ाता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हूँ तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दवाना ना भूलें